हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू आर चैनल नेक्स्ट नाइन लाइफ और मैं हूँ आपके साथ प्रांशी राठोर आज हम फिर से हाजिर हो गए हैं आपकी फेवरेट अदाकारा एरिका फर्नेंडेस से जुड़ी बातों के साथ जी हाँ टीवी के मशूर अभी नित्रियों में से एक एरिका फर्नेंडेस अपने हेक्टिक सेड्यूल से समय निकाल कर हर समय फोटो शूट करवाती रहती हैं एरिका सोशल मीडिया पर भी काफी एक्टिव रहती हैं और समय समय पर अपनी फोटोस के जरिये फैंस के भी धमाल मचाती नजर आती हैं अभी हाल ही मैं एरिका ने अपने इंस्टाग्राम एकाउंट पर कुछ तस्वीरें शेयर की हैं जो सोशल मीडिया पर आग की तरह फैलती जा रही हैं तो आईए दिखाते हैं एरिका फर्नेंडिस की ये होट तस्वीरें दशको जैसा कि आप फोटोज में देखी रहे होंगे कि एरिका ने अपने लग भग हर फोटो शूट को श्वीमिंग पुल के आसपास ही करवाया है ऐसे में साफ देखकर पता चल रहा है कि उन्हें इन जगों से बेहत प्यार है जैसा कि आप देखी रहे होंगे कि तस्वीरों में एरिका ब्लैक कलर की मोनोकोनी में दिख रही है इस ड्रेस में एरिका काफी खूफसूरत लग रही है और साथ ही उन्होंने चस्मा भी लगा रखा है जो कि उनकी खूफसूरती में चार चान लगा रहा है वहीं एरिका ने अपने चस्वे को टसन के साथ उपर उठा कर अपने सिर पर लगा लिया है और इस दोरान उन्होंने कैमरे की ओर देख कर ऐसा पोज दिया है कि कोई भी उनकी खुशुरती का दिवाना हो जाएगा एरिका ने जैसे ही अपनी बोल्ट तस्वीरों को सोशल मेडिया पर शेयर किया फैंस के बीज खलवली मच गई है और घंटो भर में ही फैंस ने जम कर कॉमेंट्स और लाइक्स की बरसात कर दी है वहीं आपको बता दें कि एरिका सीरियल का सोटी जिनिकी में प्रेना के करदार में काफी सीधी साधी लगती है वहीं उनकी रियल लाइफ की बात करें तो वो काफी स्टाइलिस और हॉट डिखती है देगे किस तरह वो टीवी की प्रेना अपनी नैनो से बार चलाती नजर आ रही है अगर किसी दिन एरिका अपने सोशल मीडिया एकाउंट्स पर अपनी फोटो शेयर नहीं करती है तो फैंस सोशल मीडिया पर उनकी तसमीरों की दिमांड करने लगते है एरिका कितनी भी बीजी क्यों ना हो वो अपने फैंस को कभी निरास नहीं करती है और अगर कभी भी सोशल मीडिया पर नया पोस्ट नहीं डाल पाती तो इन तस्वीरों के जरिये फैंस को अनोफ़ा तोफ़ा डे डालती है तो देखा दर्शकों आपने कैसे एरिका अपनी इन तस्वीरों के जरिये अपने दर्शकों को खुश करती रहती है तो दर्शकों फिलहाल हम लेते हैं विदा बागी की तमाम को परचानने के लिए देखते रहे हैं नेक्स्ट नाइन लाइफ से प्रांशिगी रिपोर्ट